नमस्कार दोस्तों आप सभी कैसे हैं आसा करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे फरवरी 2021 का परिच्छा का एड्मीट कार दोस्तों हॉल टिकेट आपको इसी परकार से नजित आएंगे जिससे देख पार रहे हैं यहां इंड्रोल्मेट नंबर कंट्रोल नंबर नाम इक्जामिशन सेंटर एड्रेस और फोट और यहां पर सिग्नेशर आपका जो है रहने वाले इसी परकार से रहेंगे जैसे कि आप सभी को पता है दोस्तों 8 फरवरी को यहां आप सभी का परिच्छा स्टार्ट होने वाले जैसे कि स्क्रीन पर आप सभी भली भाते देख र लेकिन दोस्तों यदि आपने हमारा इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से सब्सक्राइब करें वेल कैकन को हीट करें और इगनु से रिलेटेड वो पल-पल खबर जामते रहें जो कि आपको कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलेगा किकि हम देते हैं इगनु फर्वरी परिच्छा को अपडेट को लेकर यानि कि दोस्तों इगनु फर्वरी परिच्छा का हॉल्टीकट के बारे में आज हम बात करेंगे आप सभी के पास यहां पर रखने वाल है क्या इगनु फर्वरी परिच्छा का हॉल्टीकट आएगा भी या नहीं आए तो इस सारे सारे सवाल सिफ सिफ एक notification जो इगनु ने बहुत ही बड़ी mistake कर दिये इगनु ने अपने examination form की जो date है वो extend करके यानि आप सभी का परिचा form की अंतिमति थी है 31 जर्मरी तक कर दीगे विथ लेट फैन के साथ यानि एक हजार लेट फैन लगेगा और आपका 31 जर्म वाल है तो इनी सारे बातों का आज ही याँ पर परदाफास करेंगे तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे क्या 31 फर्वरी परिच्छा 2021 का हॉल टिकेट आएगा या नहीं आया गया यदि आएगा तो कब तक आएगा डाउनलोड हम कैसे कर पाएंगे इसके साथ साथ दो दोस्तों आपको यहां पर अपना इरॉल्मेट नंबर रहेगा उसके बाद आपको यहां पर कंट्रोल नंबर रहेगा उसके जो भी आपका प्रोग्राम कोड होगा वो रहेगा फिर आपका जो भी नाम है वो मेंसर रहेगा एग्जामिशन सेंटर कौन सा भर है आपने वो exam center का address क्या है वो भी बिंसर रहेगा यहां पर आपका photo रहेगा और यहां पर आपका signature रहेगा यह तमाम चीज़े आपके examination जो है admit card में वे सारे का सारे नजर आएंगे उसके बाद जैसे आप दोस्तों नीशे आएंगे वैसे आपको यहाँ पर दोस्तों छोड़ी छोटी भासा में course code आपको नजर आएंगे जैसे प्रिंट का बटम होता है यहाँ से आराम से इसको प्रिंट आउट करवा सकते हैं उसके बाद दोस्तों आपका परिच्छा कब होगा किस समय होगा वो सारे का सारे यहाँ पर आपको बात कहा जाएगा आपटर नून आपटर नून या मौन्निंग सेक्षन में वे सारे के सारे चीजे आपको लिका रहेंगे यानि कि दोस्तो आपको यहाँ पर बात करेंगे हम लोग तीन सेक्षन के बारे में तो सबसे पहला सेक्षन दोस्तो आपके एक्जामिसन जो है कॉर्स कोड के बारे में रहेगा दूसरा एक्जामिसन का डेट रहेगा कि आप किस तितिक को आपका परिच्छा होगा और दूसरी जो है next है दूसर सेसर रहेगा और चोंती जो है रिमार्क रहेगा रिमार्क में कुछ ऐसे चीज़े जो कि कुछ term and condition लगाय जाता है किसी subject में वो लिखाय जाता है अगर कुछ नहीं है term condition तो उसको इसी परकार से करक जोड़ दिया जाता है अब चलते हैं आप इसका hall ticket को किस परकार से कहां से डाउनलोड कर सकेंगे उसके भी वारे में यहाँ पर हम बता देते हैं दोस्तों यहां पर इसका hall ticket डाउनलोड करने के लिए इगनु के ऑफिसली website में आने होंगे आने के बाद दोस्तों आपका result वाले टेब में जाने होंगे रिजल्ट वाले टेब में जाने के बाद धिरी धिरी स्कॉलर करने होंगे उसके बाद यहां पर दोस्तो हॉल टिकट अबलिक एड्मिट कार लिखा है यहां पर आपको क्लिक करने होंगे जैसे यहां पर क्लिक करेंगे वैसे दोस्तो यहां पर 2020 लिख कर एक लिंक आएगा उस लिंक में आसानी से आप यहाँ पर परिच्छा में बेट सकते हैं और अपने admit card को download करने के लिए दो चीज का जोरुत होगा पहला आपका 10 जरीज का enrollment number और next दोस्तों आपका कौन सा पूर्गराम में पाते हैं यह दोनों चीज आदि आपके पास है तो आप आदा हमसे submit button पर click करेंगे वैसे आपके hall ticket आपके नजर के सामने आपके आँखों के सामने आ जाएंगे यह थे आपके hall ticket download कहां से करेंगे कैसे करेंगे और hall ticket के वो download करने के लिए किन किन तमाम जानकारी को जो है आवे सकता पड़ती अब यहाँ पर अंतिम में बात करेंगे दोस्तों यह hall ticket कब ते खाएगा according to दोस्तों term condition के rules के हिसाब से यहां पर दोस्तों साफ साफ बिखा हुआ है कि आपके hall ticket दोस्तों कब तक यहां पर जारी कर दिया जाएगा यह सारे का सारे term and condition दोस्तों आपके यहाँ पर examination hall में यहाँ पर लिखा इया है, साप साप यहाँ पर देख पा रहें, issue of the hall ticket साप साप लिखा इया, यहाँ पर साप साप लिख दिया इया है, तो दोस्तों approximately 7-10 दिन before, यानि जो भी term examination होगा आपका, उसके 7-10 दिन पहले पहले आपको यहाँ पर दे दिया जाएगा, यानि कि दोस्तों यहाँ पर पूरी बात अगर हम कहें, को आपका देशे परिच्छा अगर 8 फरवरी से start है, 8 फरवरी से start है, तो 7-10 दिन पहले अगर कहते हैं, एक फरवरी तक किसी भी हालत में आपका admit card आ जाएगा, यदि आपका परिच्छा माल लेते हैं, दोस्तों, आपका परिच्छा इस तिथी को है, यानि आगर आपका परिच्छा 12 फरवरी को है, तो बार फरवरी से just before, यहाँ पर 7 दिन पहले चल जाए, यानि कि दोस्तों आपका परिच्छा जो है तकरीबन यहाँ पर बात कहा जाए, 5 तारिक तक आपका परिच्छा का जो है आपका हॉल्टिकट आजाएगा, माल रहते हैं दोस्तों आपके पहली जो परिच्छा, स्टार्टिंग है, अगर इस परकार से स्टार्टिंग क्या यहाई है, तो बाइस तारिक से, जस्ट साथ दिन भीफोर आप चले जाएए, आपका परिच्छा करती थी अभी नहीं है कुछ दो के बाद आपका परिच्छा नहीं किया चायगा तो दोस्तों उस बत अगर आपका नहीं निकले तो आप चिंता करने कर सकते हैं कॉलमी एप के जरीए कैसे आप हमसे बात करना है उसके लिए हम एस्पेसल एक वीडियो बनाया है दोस्तो आसानी से आप उस वीडियो को देखें और सिख जाएए कि आप हमसे कॉलमी एप के जरीए किस प्रकार से बात कर सकते हैं वो वीडियो भी इस वीडियो के description पर मिल जाएंगे और video section में यदि आप जाते हैं दोस्तों तो यहां video section में भी हमने हमने upload कर दिया है तो यहां पर आप सभी देख पा रहे हैं यहां पर मैंने तमाम जो video के जनकारी अच्छे-च्छे जानकारी हैं आपके सामने पर्दसित करके रखेगे हैं इसलिए दोस्तों सारी का सारे वीडियो जरूर देखे हैं हमारे जितने भी वीडियो आते हैं बहुत ही इंफ्रमेशन वाला वीडियो आते हैं इसलिए सभी वीडियो को जरूर से जरूर देखे यहां पर दोस्तों यह जरिये तो यह थे दोस्तो आज का यह वीडियो आसा करते हैं कि आप सभी के लिए काफी इंफर्मेशन हुआ होगा और आप सभी जो इंतिजार कर रहे थे कि हम सभी का जो है कब तक हाल टिकट जारी क्या जाएगा तो उन सारे का सारे जानकारी हमने इस वीडियो के तहट दे दिएगे तो चलिए दोस्तो मिलेंगे कोई नए वीडियो के साथ कोई नए जानकारी के साथ एकनूसर रिलेटर पल पल खबर के लिए चैनल को जरू सस्क्राइब करिएगा वेल काइकन को जरूर से जरू हीट करिएगा वीडि